आप सभी को मेरा राम राम। आज ना अपनी रेसिपी नहीं दिखा रही हूँ, किसी और की रेसिपी दिखा रही हूँ। तो आज मैं आई थी मौसी के घर। एक्चुअली मैं कल आई थी। अब तो मैं सुबह सो के उठते ही ना मैं बाहर आई जैसे, तो यहाँ देखी कि मेरे जो मौसा जी है वो बाहर चूल्हे में बना रहे थे खाना। तो मैं फटाफट से इनकी video बनाने बैठ गई, क्योंकि आधा खाना तो मुझे भी बनाना है, क्योंकि मौसा जी बना रहे थे सब्जी और बाकी की पूरियाँ बनानी थी मुझे। तो यहाँ ये बना रहे थे mixveg. तो इन्होंने अपना अपना काम तो स्टार्ट कर दिया, चलिए मैं भी चलती हूँ अपने काम करने। तो यहाँ ना ये जो सब्ज़ी बनाते हैं ना काफ़ी टेस्टी बनाते हैं, स्पाइसी होता है पर टेस्टी होता है। तो यहाँ मैं लग गई अपने काम पे। यहाँ पे मैंने कट कर लिए थे मेथी और अंदर आ गई किचन में, और मैंने चढ़ा दिए थे गैस पे कढ़ाई। इसमें डाले मैंने थोड़ा सा तेल और लगा दिया मैंने मेथी का छौंका। फिर इसमें डाल दिया मैंने नमक, मिर्ची और थोड़ा सा डाल दिया मैंने जीरा पाउडर। और फिर इसमें डाल दिए हमने पानी, और पानी को ना बॉयल आने तक ना पकने देंगे, क्योंकि हमें बनाना है चावल की पूरियाँ। और चावल की पूरियाँ ना मतलब उसका आटा मुझे ऐसा लगता है कि ना थोड़ा स्पाइसी बनाओ ना तो वो अच्छा लगता है, फ्लेवरफुल भी रहना चाहिए। तो फ्लेवर के लिए मैंने डाल दिया था ऑलरेडी मेथी। और यहाँ मैंने आटा डाल के ना आटा का ना बढ़िया सा एक डो रेडी कर लिया। और मैंने बाकी आटा लेके मैं बाहर आ गई फटाफट से। तब तक ना मेरी मौसा जी की सब्ज़ी बन चुकी थी और वो अपनी सब्ज़ी साइड में रख दिए थे और मैं लग गई थी अपने काम पे। मैंने पूरियाँ बनाना स्टार्ट की और ये देखिए हमारा जो ये सबसे फर्स्ट वाली पूरी है, मैंने डाल दिए थे तेल में। और पूरियाँ जब तक हमारी तलेगी तब तक हम कुछ और बातें कर लेते हैं। तो मैं अब यहाँ पे ना जो वो अम्मा है ना वो बैठ के बगल में चाय पी रही थी और मेरी बेबी है जो उधर खेल रही है और यहाँ मैं अपना काम कर रही थी, क्योंकि वो उस वो अपने खेल में मस्त रहती है, तो वैसे वो परेशान नहीं करती ज़्यादा। काफ़ी अच्छी बच्ची है और समझदार भी है, छोटी सी है। तो यहाँ जो मेरी पूरियाँ है ना ये तलना तलना स्टार्ट हो गया है। और जो आटे की सॉरी जो चावल के आटे की पूरियाँ होती है ना काफ़ी सॉफ्ट होती है और काफ़ी टेस्टी भी होता है। और मैं बहुत मतलब काफ़ी सालों के बाद मैं खा रही हूँ चावल की पूरी। यूज़ुअली मैं बनाती नहीं हूँ चावल की पूरियाँ, चीला बना लेती हूँ, लेकिन पूरियाँ बहुत कम, बहुत रेयर ही बनते हैं। तो ये काफ़ी सालों के बाद में आज सुबह सुबह मौसी कह रही थी कि मौसा जी बना रहे हैं सब्जी और तू बना लेना पूरियाँ। तो वो अपना काम करके तो हट गए और मैं अपना काम में लग गई थी। तो और यहाँ पर मेरे सारी पूरियाँ जो है वो बन के रेडी हो चुका था और दोबारा से मौसा जी बैठ गए चूल्हे पे और मौसी जी भी बैठ गई क्योंकि मौसा जी को बनाने थे पराठे भी, तो वो यहाँ पे अपना पराठा सेकने लग गए। और ये है मेरी बेबी जो सुबह सुबह पता नहीं क्या क्या खा रही है और उसको ये सब खिलाने वाली है उसकी बुआ। और ये पता नहीं सुबह से क्या लेके आई है दुकान से। और ये यहाँ पे बैठा है मेरा प्यारा सा देवर जो कि मेरा छोटा भाई है, काफ़ी अच्छा लड़का है और शर्मा रहा था थोड़ा सा। और ये इसको तो बिल्कुल शर्म नहीं है। और ये है वो मेहमान, हमारे घर की नई नवेली मेहमान। तो ये देखिए ये ना मौसा जी ना काफ़ी सारे पराठे बनाए। मैं थोड़ी सी इनकी बातें आपको बताती हूँ, चलिए।
सुनो पापा कुछ बोलो।
क्या बोलूँ?
भाभी के चैनल को सब्सक्राइब करो बोलो।
को मैं मेरी बीवी मेरे से काम करवाती है।
गुजराती पराठे बनने हैं।
और
मैं ऐसे पराठे बनाता हूँ रोज तो अपनी बीवी को खिलाते हो और इधर को करना करना कितनी मोटी हो रही खा।
रोज कितनी मोटी हो रही खा खा के।
<laughs>
ऐसे पराठे खिला रहा हूँ, अभी दही लाऊँगा, दही भी मुँह में लाऊँगा तो खाएगी।
और चार और दस किलो वज़न इनका बढ़ गया है मौसा जी के हाथ का खा खा के।
बढ़ गया है वज़न भी।
और फिर भी वो भी घी वाले पराठे खा रहे हैं।
वो भी घी वाली है, देसी घी।
भैंस का है कि गाय का है?
गाय का है, गाय का।
अच्छा। तो यहाँ पे हमारे प्यारी सी सुबह की शुरुआत में इनकी नोक झोंक के साथ ये video यहीं पे एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care.